हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए। और मैं ठीक हूँ, मेरा गला भी ठीक है, लेकिन हाँ अभी भी आ, थोड़ी खराश है, ट्रीटमेंट चल रहा है। ट्रीटमेंट तो क्या, बस आप लोग जो अपने घरेलू नुस्खे बता रहे हो उसे भी फॉलो कर रही हूँ और मेडिसिन भी ले रही हूँ। मैं पूरा अपना ध्यान रख रही हूँ। ओके, और इतना प्यार देने के लिए, इतना कमेंट सेक्शन में मुझे इतना बताने के लिए कि आप बहुत स्पेशल हो, और उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया मैं अपना अदा करना चाहती हूँ। ओके, और मैं आज फिर एक रीडिंग लेके आई हूँ और ये रीडिंग है कि 2023 में आपके कौन से hidden talent, आपकी कौन सी छुपी प्रतिभाएँ आपके सामने आएँगी। ठीक है, आपके अंदर कौन से ऐसे ईश्वर ने कौन सी ऐसी प्रतिभाएँ आपको दे रखी है, कुछ गिफ्ट्स हैं आपके अंदर, कुछ कुछ तो स्पेशल है आपके अंदर। आ, ये जो अभी तक आपको पता नहीं था, तो 2023 मतलब मीन्स यही साल, आ, इस साल में आपको पता चलेंगी। ओके, टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, कभी भी देख सकते हो आप इसको। और पिक के card reading है। यहाँ पर मैंने दो पाइल रखी हुई है, हमेशा की तरह इसमें से एक चूज़ करना है आराम से, पीस से। ठीक है, नहीं कर पा रहे हो आप पूरी रीडिंग देखो, इसका टाइम मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, वहाँ से आप देख सकते हो। ओके, और जिसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना whatsapp number भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। ओके, तो मैं पाइल आपको यहाँ से बता देती हूँ। ये है first pile, first chakra archangel Michael. Okay, first pile, first chakra archangel Michael, ये रूट चक्रा का है। ओके, मूलाधार चक्रा, जिसे आर्केंजल माइकल का हमें यहीं से एक हमारी नींव होती है, यहीं से हमें मजबूत करते हैं। ओके, एंड सेकेंड पाइल है magician and the mirror. Second pile magician and the mirror. जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो को पॉज करो, आराम से सिलेक्ट करो और जिस पे भी आपकी निगाहें पहले टिक रही हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, जिस पे पहले टिक रही हैं उसी को चूज़ करना है आपको। ओके, तो और चलती हूँ मैं रीडिंग की तरफ, जिसने भी ये फर्स्ट पाइल चूज़ किया है।
हाय पाइल नंबर वन तो जिसने भी ये पाइल चूज़ किया है, फर्स्ट चक्रा आर्केंजल माइकल 2023 में आपकी कौन सी hidden talent, आपकी कौन सी प्रतिभाएँ आपके सामने आएंगी? ओके, और pile number one please video को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। जिसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। ओके, तो इस कार्ड से मुझे यहाँ पर ये फीलिंग आ रही है कि 2023 में आपके कौन से hidden talent है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आप कहीं ना कहीं आप मतलब पहले का मैं बता रही हूँ, पास्ट का, कि आप हमेशा है ना अपने आप को जैसे कहते हैं ना, अपने ऊपर विश्वास नहीं करना, अपने आप को वीक समझना, अपने आप को अपने अंदर कॉन्फिडेंस नहीं रखना। होते हुए भी हमारे अंदर प्रतिभाएं होते हुए भी, हमारे अंदर टैलेंट होते हुए भी उनके ऊपर मतलब उनके ऊपर <coughs> विश्वास नहीं करना कि एक्चुअल में आप ऐसे हो कि हर चीज़ के लिए एक्शन ले सकते हो, हर चीज़ के लिए आगे बढ़ सकते हो। लेकिन आपकी एनर्जी पहले ऐसी थी कि आप है ना अपने आप को कहीं ना कहीं पीछे की तरफ खींचते थे। लेकिन 2023 आपका, आपके अंदर के जो hidden talent होता है ना, एक एक डर और भय, ठीक है, एक जो हमारे अंदर एक डर और भय जो हमें आगे नहीं बढ़ने देता है, ये आपके अंदर एक आपका जो मूलाधार चक्र है ना, रूट चक्रा, ये उसी की वजह से आप इतने अपने आप को वीक मानते थे, इतना आप अपने आप को कमज़ोर समझते थे, कहीं ना कहीं डर और भय आपके ऊपर हावी हो जाता था और आप पीछे की तरफ लेके जा। लेकिन 2023 ये जो आपका hidden talent, talent क्या है अब आपका टैलेंट यही है कि सबसे पहले तो आप अपने आप को खूबसूरत बनाने में लगे हुए हो। ओके, अपने ऊपर विश्वास कर रहे हो, आपके अंदर एक गजब का कॉन्फिडेंस मैं लेवल देख रही हूँ। क्यों? क्योंकि आपका मूलाधार चक्रा, रूट चक्रा जिसे हम बोलते हैं, जो कि अर्थ से कनेक्ट होता है, ये जहाँ पर माँ भगवती का वास होता है, यहीं से सारी हमारी ऊर्जा ऊपर की तरफ फ्लो करती है, ठीक है, यहीं से हमारी शक्तियाँ जागृत होती है। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर के जो गिफ्ट्स हैं ना, आपके अंदर की जो शक्तियाँ हैं वो फूट रही हैं, ठीक है, वो जागृत हो रहा है, जिसकी वजह से आपके अंदर एक बहुत अलग ही मेजर चेंज, बहुत ही अलग बदलाव आपके अंदर है, ठीक है। ये एक जैसे कहते हैं ना मणि, मणि के रूप में शायद आपका ये बहुत बैलेंस उसमें मैं देख रही हूँ आपका। 2023 में आपकी कौन से hidden talent talent सबसे बड़ी बात यह है कि आपके अंदर जो भी टैलेंट है ना, पहली बात तो ये है कि अब आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ रहा है, विश्वास आ रहा है, जिसकी वजह से आप मतलब अब आगे की एक रफ्तार आप पकड़ रहे हो, ओके? तो इस कार्ड से यहाँ पर यही है और अब मैं देखती हूँ टेरो से आपके लिए। हम कार्ड को शफल करते हैं पहले। Thank you universe, thank you so much. Thank you universe, thank you so much. Okay, two of wands. एक देखो, मैं यहाँ पर एक बात बताऊँ कि अभी तक आप आ, जब तक हमारे अंदर खुद हम अपने ऊपर विश्वास नहीं करेंगे, एक कन्फ्यूज़न में आ, हमारे अंदर दो चीज़ों को लेकर हमेशा जगलिंग चलती रहती है। जब एक कंफ्यूज हमेशा एक कंफ्यूजन प्राणी के रूप में हम अपने आप को देखते रहते कि मैं तो एक्शन ही नहीं ले पाता हूँ, या तो मैं डायरेक्शन मुझे समझ में नहीं आती किस डायरेक्शन में मुझे जाना है, एक क्लियरिटी नहीं रहती है, एक माइंड हमारे साथ हमारा साथ नहीं देता है कि एक जब कहते हैं ना हमारा माइंड हमें क्लियर क्लियर रास्ते नहीं दिखाता है, क्लियरिटी नहीं देता है, क्लियर मैसेज नहीं आते हमारे माइंड की तरफ से, एक कन्फ्यूज़न हमारे अंदर बना रहता है। तो यहाँ पर एक कुछ ऐसी सिचुएशन आपके अंदर बनी रही जिसकी वजह से आप अपनी आपके अंदर के जो गिफ्ट्स थे, आपके अंदर जो भी प्रतिभाएं थी, ठीक है, आप इन्हीं की वजह से आप अभी तक पीछे की तरफ आप मतलब रहे हो आप अपनी लाइफ में, ठीक है। अदरवाइज़ आपके अंदर कोई मुझे कोई कमी नज़र नहीं आ रही है किसी भी तरह की यहाँ पर, ठीक है। कहीं ना कहीं है ना, कहते हैं ना कि हम अपने आप से ही लड़ते रहते, अपने आप से ही जगलिंग करते रहते, तो ये एक बहुत बड़ा एक कन्फ्यूज़न, बहुत बड़ी दुविधा, ठीक है, माइंड में ओवर थिंकिंग करना, ज़बरदस्ती करना अपने आप में किसी के लिए, तो ये 2023 आपको ये एक कन्फ्यूज़न से बाहर निकालेगा, एक दुविधा से बाहर निकालेगा। और प्लस आपके माइंड में जो क्लियरिटी नहीं है ना, वो क्लियरिटी आपको आपका माइंड यहाँ पर देगा। आपको आपका दिमाग से कुछ ऐसे जैसे कहते हैं ना, अब डिसीज़न हम कहाँ से लेते हैं, ठीक है, कि जब हमारा दिमाग सही निर्देश देता है, हमें सही रास्ता दिखाता है, तभी हम उसकी तरफ हम फोकस कर पाते, हम सही निर्णय ले पाते हैं अपने जीवन में। तो एक जब तक हम सही निर्णय नहीं लेंगे तब तक हम वही भटकते ही रहते हैं, ठीक है। तो एक भटकन से आप बाहर आ रहे हो 2023 में, एक दुविधा से आप बाहर आ रहे हो, एक कन्फ्यूज़न से आप बाहर की तरफ आ रहे हो कि स्ट्रांगली डिसीजन ले रहे हो। एक एक डर और एक भय ये आपको कहीं ना कहीं पीछे लेके जाता था, लेकिन यही अब ये डर और ये भय जब हमारा ख़त्म हो जाता है ना, दुविधा ख़त्म हो जाती है, एक हमारे लिए एक हर रास्ते में या कुछ भी हम आ, सोच विचार करते एक क्लियरिटी के साथ करते, तो डेफिनेटली एक हमारे अंदर के जो hidden talent होते हैं ना, वो बाहर निकल के आ पाते। तो सबसे बड़ी आपका ब्लॉकेज यही था कि आपकी आ, आपके अंदर जो भी प्रतिभाएं थी, ठीक है, वो आपका एक सबसे बड़ा ब्लॉकेज आपकी दुविधा, कंफ्यूजन, डिसीजन नहीं लेना, क्लैरिटी नहीं आना। तो कहीं ना कहीं आप आ, अपने आप को बंधा हुआ सा, आपकी जो भी प्रतिभाएं थी ना वो बंधी हुई सी थी इसी वजह से। लेकिन 2023 में आप आ, कहते हैं ना कि किसी चीज़ पे हम विजय प्राप्त कर लेते हैं, हासिल कर लेते हैं, ठीक है। तो 2023 में आप एक बहुत क्लैरिटी आपको रहेगी, एक अपनी सच्चाई से जुड़ोगे आप, आपको अपने रास्ते खुद आप यहाँ पर बनाओगे, क्योंकि आपके अंदर जो hidden talent है ना, अब टैलेंट यही था आपका कि सब कुछ ज्ञान होते हुए भी, सब कुछ पता होते हुए भी, बस एक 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 कहते हैं ना कि दुविधा में बस आ जाना कि क्या ये सही है, क्या ये गलत है, क्या मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, यही सबसे बड़ा ब्लॉकेज और यही डर था, ठीक है। तो hidden talent अब आपका क्या है कि आप, आपके अंदर एक आत्मविश्वास जाग रहा है। आप, आप किसी आ, किसी मतलब पहले आप क्या थे, बहुत बड़ी छोटी सी छोटी प्रॉब्लम को भी बहुत हवा या बहुत बड़ा समझ लेते थे, लेकिन अब ये 2023 में चाहे कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम क्यों ना हो, छोटी हो या बड़ी हो, वो आप बहुत इजीली सॉर्ट आउट करोगे, क्लियर करोगे और आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ोगे, ठीक है। Hidden talent की मैं बात करूँ तो आपके अंदर एक बहुत ज़्यादा एक आत्मविश्वास जाग रहा है आपका, ठीक है। आपकी जब कहते हैं ना कि जब तक हम अपने ऊपर विश्वास नहीं करेंगे, ठीक है, हम अपने आप को नहीं जानेंगे, तब तक कोई हमें सही रास्ता नहीं दिखा सकता। जब आपने खुद के ऊपर विश्वास करा, अपनी अपनी कमजोरियों को भी समझा, अपनी स्ट्रेंथ को भी समझा, तब वहाँ पर क्या है, आपको रियलिटी और सच्चाई आपको पता चली, ठीक है। तो 2023 आपका hidden talent, आपका आत्मविश्वास, आप वो आप अपने आत्मविश्वास से जुड़ रहे हो। पेज ऑफ व्हील्स, ये आपके अंदर पता है hidden talent क्या है कि आप है ना, आपके अंदर एक गजब की एक पॉजिटिविटी है, ठीक है। एक कहते हैं ना चुंबक का काम करते हो आप, गुरुत्वाकर्षण जैसे कहते हैं ना खींचता है अपनी तरफ यहाँ पर, तो आप एक मैग्नेट का काम कर रहे हो, अबंडेंस को बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हो आप, अपॉर्चुनिटीज़ को बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हो आप। ये 2023 आपके लिए, जब आप अपनी, आपके अंदर hidden talent क्या है पता है कि आप मैनिफेस्ट बहुत अच्छे से कर सकते हो, जो चाहो वो अपनी लाइफ में ला सकते हो और उसकी वजह से आप अपनी लाइफ को बदल सकते हो, चेंज कर सकते हो। बहुत बदलाव आप कर सकते हो अपनी लाइफ में यहाँ पर, क्योंकि आपके सामने है ना 2023 में नए नए सोर्स, नई नई अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने आ रहे हैं और आप उनको रिसीव कर रहे हो और उनके ऊपर काम करते हुए भी मुझे नज़र आ रहे हो, जो कि पहले कहीं ना कहीं आपके अंदर ये, आपके अंदर का ये hidden talent था कि पहले आप रिसीव मोड में नहीं रहते थे, आते हुई अपॉर्चुनिटीज़ को देख ही नहीं पाते थे या उसको पकड़ ही नहीं पाते थे। बस ये है कि क्या मैं ये मेरे लिए सही है क्या क्या गलत है, इसी उसमें वो अपॉर्चुनिटीज़ निकल जाती थी। लेकिन आपके अंदर जो hidden talent है ना, वो टैलेंट अब आपके अंदर इतना आत्मविश्वास है, इतना कॉन्फिडेंस है कि आप अपनी, आपकी तरफ जो भी अबंडेंस आ रही है, ग्रोथ आ रही है, उसको बहुत बेहतर तरीके से आप समझ रहे हो। और जब कहते हैं ना कि हमारे पास आ, हमारी तरफ जब ग्रोथ आती है तो उसके ऊपर शक नहीं करना, ओके, बिना शक के उसे रिसीव करना और उसे कबूल करना कि हाँ ये मेरे लिए ही था और मैंने इस पे वर्क किया, मैंने काफ़ी कुछ लर्न करा और इसे तब जाकर मैंने अचीव किया यहाँ पर। तो कुल मिलाकर अभी जो मैं आपका hidden talent क्या है कि आप अपनी अपनी अंदर की जो आ, एक कहते हैं ना कबूल करना, रिसीव करना, एक आप उस रिसीव मोड में नहीं रहते थे, जो कि ऐसा नहीं था कि आप आपके अंदर टैलेंट नहीं था या प्रतिभाएँ नहीं थी कि आप कुछ किसी काम को करोगे या सीखोगे तो उसमें आपको सक्सेस मिलेगी कि नहीं मिलेगी। आपके अंदर इतना टैलेंट था, इतनी प्रतिभाएँ थी कि आप कुछ भी कर सकते थे और उसमें आपको सक्सेस भी मिलती, उसमें आप सफलता भी मिलती। तो अब 2023 में आती हुई अपॉर्चुनिटीज़ को, आती हुई अबंडेंस को आप रिसीव कर रहे हो और अपने टैलेंट को, अपनी प्रतिभाओं को खिलने का और खिलने का और उसको जन्म देने का आप खुद एक मौका दे रहे हो आप, ठीक है, जिसकी वजह से आप आ, खुद आप अपने ऊपर आ, अपने ब्लॉकेज को कहते हैं ना, अपने ब्लॉकेज को यहाँ पर रिमूव कर रहे हो। Third, five of wands. <coughs> <laughs> Confidence की, आत्मविश्वास की मैं बात करूँ तो वो तो वो कहते हैं ना भर भर के निकल रहा है अंदर से। वो कहते हैं ना कि किसी भी चीज़ के ऊपर हम अपनी टैलेंट, अपने अपने ऊपर बिलीव नहीं करेंगे, अपने ऊपर विश्वास नहीं करेंगे, तब तक ही हम मतलब दूसरों से भी लड़ेंगे और अपने आप से भी लड़ते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जब कहते हैं ना आपने अपने ऊपर विश्वास करा, तभी आपने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर सक्सेस भी प्राप्त करी, हासिल भी करी। 2023 आपके लिए आ, मतलब किसी आ, एक कहते हैं ना युद्ध के जीतने से कम नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि आपके अंदर एक कहते हैं ना वो हिम्मत आ रही है, वो ताकत आ रही है कि आ मैं बहुत कुछ हासिल करता हूँ, कर सकता हूँ अपने करियर में।
मेरे अंदर इतनी पावर है, मेरे अंदर ऐसा टैलेंट है कि मैं किसी भी कैरियर में, किसी भी कैरियर में, कैरियर को मैं अपना कैरियर बना सकता हूँ, ठीक है, और उसमें सक्सेस और उसमें अपॉर्चुनिटीज़ भी ले सकता हूँ। फाइव ऑफ वैंड्स बहुत क्रिएटिव कार्ड है, बहुत पैशनेट एनर्जी है। आप अपनी अपनी क्रिएटिविटी के साथ, मतलब एक कहते हैं ना कि जब हम किसी काम को स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो ऑब्वियसली उसमें हमें ऐसी सक्सेस, ऐसी सफलता हमें नहीं मिल जाती है। उसमें हमें जद्दोजहद करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है, स्ट्रगल करना पड़ता है। और वो आप 2023 में 100% आप दे रहे हो अपना। hidden talent की मैं बात करूं तो आपके अंदर बहुत पैशनेट एनर्जी है, बहुत वो कहते हैं ना, आम, आपकी क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी यहाँ पर कुछ भी हो सकती है। आप खुद यहाँ पर अपना खुद का भी कुछ क्रिएट कर सकते हो, ये आपके अंदर टैलेंट है। बहुत सारे, अगर आप आ, किसी एक किसी एक रास्ते पर आप चलते हो और उसे अपना पाथ बनाते हो, तो यहाँ पर एक्चुअल में आपको अंदर की छुपी हुई प्रतिभाओं का आपको पता चल सकता है। हम्म द हाई प्रीस्टिस, ये की आ गई ना, देख रहे हो आप इसको। आपके अंदर पता है ये 2023 में आप सबसे बड़ा काम क्या करने वाले हो कि आप अपनी, कहते हैं ना, सबसे पहले आप अपने आप को मजबूत बना रहे हो, अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना रहे हो, अपने ऊपर बिलीव कर रहे हो, अपने ऊपर फेथ कर रहे हो, और प्लस आप अपनी अपनी मतलब कहते हैं ना, माइंड के चक्कर में नहीं पड़ने वाले हो। अब आप आप अपनी सोल की, आपके अपनी इनर वॉइस को सुनने वाले हो।
आप अपनी सोल से कनेक्ट हो रहे हो। इनर वॉइस को सुनकर जब हम कोई डिसीजन लेते हैं, हम किसी निर्णय पे पहुंचते हैं, तो ऑब्वियसली वो हमें सक्सेस की तरफ लेके जाता है, सफलता की तरफ लेके जाता है और वो हमारा एक रूप दूसरा ही होता है। 2023 आप देखोगे कि एक आप में बहुत मेजर चेंज हो रहा है, बहुत सारे बदलाव हैं यहाँ पर। स्पिरिचुअल गिफ्ट्स क्या है आपके अंदर, छुपी हुई प्रतिभाएं क्या है आपके अंदर पता है? इसकी मैं बात करूँ तो बहुत ही अलग है ये। बहुत सारे hidden talent, गजब का इंट्यूशन, गजब की मतलब एक आ, किसी भी चीज़ को अब 2023 में आप किसी में भी हाथ डालोगे ना, वो आप मिट्टी को भी सोना कर दोगे। बस ये है कि आपको अपनी आत्मा की आवाज़ को सुनने की ज़रूरत है। आपका दिल कहाँ पर जा रहा है, आपका मन कहाँ पर जा रहा है, उसको सुनने की ज़रूरत है। हाई प्रीस्टिस अपना बहुत छुपा कर रखती है, चीज़ों को ज़्यादा बताती नहीं है ये। बहुत स्पिरिचुअल। आप पाइल नंबर वन, आप बहुत दो हज़ार तेईस में आप अपनी आध्यात्मिक यात्रा में भी बहुत सफलता प्राप्त करोगे, सक्सेस आपको मिलेगी। आपके भगवान ने जो आपके अंदर स्पिरिचुअल जो गिफ्ट्स हैं ना, वो भी ओपन होंगे 2023 में आपके। वो भी आ, वो भी ओपन होने वाले हैं, वो खुलना वाला वाला है आपका ताला। अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके स्पिरिचुअल गिफ्ट्स ओपन नहीं हुए थे आध्यात्मिक Spiritual Journey में आपके। आपको बहुत पहले से चीज़ों का पता चल जाएगा, इंट्यूशन के थ्रू, मेडिटेशन के थ्रू, बहुत सी चीज़ों को आप पहले से भाप लोगे। क्वीन ऑफ सोर्ड्स बहुत शांति में रहना पसंद करती है, दूर से चीज़ों को देखती है, क्योंकि उसको सब पता होता है क्या है क्या नहीं है, क्या सही है क्या गलत है। आप स्पिरिचुअली भी बहुत ज़्यादा अपनी सोल से कनेक्ट होने वाले हो। आपका hidden talent यही है कि आप, आपकी जो <coughs> थर्ड आई है ना, थर्ड आई, आपका रूट चक्रा तो ओपन हो ही रहा है। आप मेडिटेशन, ध्यान, योगा ये सब काम कर रहे हो, अगर आप स्पिरिचुअलिटी में हो तो आपकी थर्ड आई वो भी ओपन हो रही है, आपकी इंट्यूशन, ये आपकी स्पिरिचुअल हिडन छुपी हुई आपकी शक्तियां हैं जो आपकी ओपन हो रही हैं यहाँ पर।
Okay, and last card the tower. Yes, ये आ, दो हज़ार मतलब बाईस आपके लिए, मतलब मैं एक बात बताऊं आपको, 2022 आपने बहुत कुछ लर्न करा है, बहुत फेस करा है, मतलब एक लर्निंग वाला ईयर रहा है आपके लिए कि आपने आ, बहुत कुछ न 2022 आपके लिए ऐसा गया होगा कि जहाँ पर आपको आ, जब कहते हैं ना हम हमारे आ, एक तो आप Spiritual Journey पर, ठीक है, दूसरा जब हमारे हम Spiritual Journey पर होते हैं और हमारे आ, हमारी पर्सनल लाइफ, हमारी प्रोफेशनल लाइफ, हमारी लव लाइफ, कहते हैं ना कि सब कुछ अस्त व्यस्त हो जाना, सब कुछ दाव पर लग जाना। 2022 आपके लिए आपने हर जगह अपने आप को वीक समझा होगा, हर जगह आपने अपने आप को कमज़ोर समझा होगा, क्योंकि वो साल ऐसा था ही आपके लिए। क्योंकि अब मैं बताऊं आपके लिए क्यों था ऐसा, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ों का टूटना, बिखरना, दूर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। क्योंकि जब कोई चीज़ें पुरानी हो जाती हैं ना, तो उन्हें फिर से एक नया रूप देना पड़ता है। जैसे सोल होती है, एक वो सोल एक चोला धारण करती है, ठीक है ना, शरीर धारण करती है पंच तत्वों से बना हुआ, लेकिन उसकी भी एक सीमा होती है। वो सोल उस शरीर को त्याग कर दूसरे शरीर में जाती है। ऐसे ही आपको भी कुछ अपनी पुरानी चीज़ें, पुराने पैटर्न्स, चाहे आपकी वो खुद की कमजोरियां या आपके खुद के इल्यूज़न या आपके खुद के रिश्ते या खुद का केरियर, वो कहते हैं ना पुराना सब कुछ ख़त्म किया। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कुछ नया डेवलप करना था, आपकी आपको दूसरा रूप देना था, आपको स्पिरिचुअली ग्रो करना था। आपके hidden talent यही है कि 2023 आप अपनी अपने बलबूते पर, अपनी क्रिएटिविटी, अपनी प्रतिभाओं से जो बिगड़ गया है वो फिर से आप डेवलप करो, फिर से उसकी ग्रोथ करो, फिर से आप उसको सजाओ और संवारो, ताकि आपको आपकी सच्चाई के बारे में पता चल सके, आपको आपके बारे में पता चल सके कि आपके अंदर किधर कितने hidden talent हैं, आप क्या कर सकते हो। आपके पास ये की है जो 2022 में बिगड़ चुका है, ख़त्म हो चुका है, चाहे आपकी खुद का ही क्यों ना हो, आपकी लव लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ या जो भी है, वो ख़त्म इसीलिए किया क्योंकि आपको कुछ नया करना है। आपके अंदर वो चीज़ें हैं, वो टैलेंट है, वो नॉलेज है, वो ज्ञान है कि आप फिर से जो टूट गया है उसे फिर से नया रूप आप दो। ठीक है, कहने के लिए बहुत कुछ है पर रीडिंग बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं इसको, ठीक है, मैं ओशो से देखती हूँ अब यहाँ पर। आपके दो हज़ार तेईस में आपके खुद के स्पिरिचुअल गिफ्ट्स ओपन हो रहे हैं यहाँ पर। सबसे बड़ी बात आपकी इंट्यूशन, आपकी अंतरात्मा से आप बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो। आपको पहले दूर से, पहले से एक दो दिन का या पहले से चीज़ों का आभास हो जाता होगा, लेकिन अब 2023 में आपको है ना तरह तरह के साउंड्स भी आपको सुनाई देंगे, तरह तरह के ध्वनि जिसे कहते हैं ना, आवाज़ें सुनाई देना, वो भी आपको अब स्टार्ट होंगी 2023 में। आपकी नज़र, नज़रों से कोई नहीं बच सकता आपकी, बहुत पार की नज़र होने, आर पार आप देख सकते हो आप, जो Spiritual Journey में है। Thank you, thank you so much. ये आपके 2022 आप देख रहे हो कौन से hidden talent, क्योंकि 2022 में आप मतलब आप फंसे हुए हो, लिटरली फंसे हुए हो। <laughs> जैसे एक बच्चा आ, आ, बच्चा किसे मतलब आ, कैद कर दिया जाता है, उसको बंद कर दिया जाता है, ताला लगा दिया जाता है, और बच्चा बाहर निकलना चाहता है, बच्चा बाहर की दुनिया को देखना चाहता है, बच्चा कुछ करना चाहता है। तो वो ईश्वर, ईश्वर ने आपके एक, लेकिन फिर भी बच्चे के अंदर एक डर है, कंफ्यूजन है कि क्या पता मैं, अगर मैं यहाँ से निकलूँगा भी तो क्या पता मुझे बाहर जगह मिलेगी कि नहीं मिलेगी, जो मैं करना चाहता हूँ वो करूँगा कि नहीं। ठीक है, तो ईश्वर ने क्या करा, आपके उसी कंफ्यूजन को, उसी ताले को तोड़ा, उसी सीमा को तोड़ दिया, ताकि आप फ्री हो सको, आप अपनी नॉलेज से जुड़ सको, अपने ज्ञान से जुड़ सको यहाँ पर, और बाहर की दुनिया को आप देख सकते हो, बाहर के नज़ारों को आप देख सकते हो। बाहर का नज़ारा मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ, बाहर का नज़ारा कि आप, आपकी खुशी कहाँ है, आप अपनी खुशियों के साथ जुड़ सको।
जिसे आप दूर से देख रहे हो उसे आप महसूस कर सको, उसे फील कर सको। ये ताला लगा हुआ है ना, ये, ये बच्चा बंद है यहाँ पर। 2023 में आपके पास वो की है, वो चाबी है कि इसको, इसको तो, इसको लॉक को है ना, इसको खोल कर आप बाहर जाओगे। वो विश्वास है, वो आत्मविश्वास है, आपकी सोल, आप अपनी सोल से जुड़ रहे हो यहाँ पर और आप इसको, इसको ताले को तोड़कर आप बाहर निकल रहे हो। <coughs> गोइंग विद द फ्लो। ये 2023 मतलब आप, आपकी एनर्जी ऐसी रहेगी कि आप है ना, एक कुदरत जहाँ ले जा रहा है आपको, ईश्वर जहाँ, क्योंकि आप इस पर चलो, बहुत ज़्यादा आप अपने मेडिटेशन, ध्यान, योगा, इन सब चीज़ों में आप बहुत ज़्यादा आप अपने आप को आ, बहने दे रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपके ऊपर कुदरत की असीम कृपा है। पाइल नंबर वन, आप कुदरत की भाषा को, कुदरत की लैंग्वेज को आप समझ रहे हो कि जहाँ वो ले जाएगा मैं वहाँ जाऊँगा, उसके कार्य में और उसके आ, उसके लिखत में मुझे कोई दखल अंदाजी नहीं करनी है। आप बह रहे हो, कुदरत के साथ बह रहे हो, समय के साथ बह रहे हो। 2023 आपके hidden talent क्या है कि आप सम, एक आप अपने आप को रोक नहीं रहे हो। एक कहते हैं ना कि हाँ मुझे ये नहीं करना है, मुझे वो नहीं करना है, आपके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें रहेंगी नहीं। आप बह रहे हो, जिधर हवा का रुख है, जिधर मौसम है, ठीक है, बिल्कुल बिंदास, पीस की एनर्जी में, शांति की एनर्जी में, गोइंग विद द फ्लो, मतलब बहना, समय के साथ बहना यहाँ पर, क्योंकि आप यहाँ पर 2023 में आपकी, आपकी छुपी हुई प्रतिभा, आपके hidden talent, आप उनसे जुड़ रहे हो और वही आपको आगे का रास्ता दिखा रहे हैं। हम्म, बार बार वही सब कुछ आ रहा है निकल के कि आपके जो अंदर hidden talent यही था कि आपके जो सपने हैं ना, अब उन सपनों को आप खुद पूरा करोगे 2023 में। जो भी बैठकर आप सोच विचार करते थे, जो भी दिमाग में चलता रहता था, अब आप उनको एक, आप अपने सपनों को शायद, आ, आपकी क्रिएटिविटी क्या है पता है, आप पेंटर हो सकते हो और आपके अंदर है ना, मुझे ऐसा लग रहा है रंगों को लेकर बहुत ज़्यादा आप, रंगों के साथ आप शायद बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हो। एक वही आपके अंदर क्रिएटिविटी है जो बहुत आपके, आ, आपकी लाइफ को आगे की तरफ लेके जा सकती है। आपके दिमाग में शायद अब बहुत ऐसे आइडियाज़ आएंगे, इतने क्रिएटिव आइडिया आएंगे, ये आपके hidden talent है कि आप अपने, अ, रंगों के माध्यम से आप अपने विचारों को व्यक्त करोगे, अपनी भावनाओं को व्यक्त करोगे, अपने सपनों को खुद बुनोगे। आपका टैलेंट अब बोलेगा यहाँ पर, आपकी छुपी हुई प्रतिभाएं बोलेंगे वो तस्वीरों के माध्यम से, रंगों के माध्यम से। जो आप करना चाहते थे, जो सब सोचते ही रहते थे, उसको आप अलग ही रूप दे रहे हो आप यहाँ पर। <coughs> ठीक है, Thank you. Oh my God, give in to passion. आपके अंदर एक बहुत ज़्यादा, आपको किस चीज़ का जुनून है, एक जुनून वो आपके ऊपर सवार हो सकता है 2023 में। एक बहुत आप, आम, अपने करियर के प्रति, अपनी आपकी चाहे Spiritual Journey में हो, आम, चाहे आप किसी भी, अ, फील्ड में क्यों ना हो, आप वहाँ पर अपना 100% आप देने वाले हो। आपका जो hidden talent है ना, वो आपको एक्चुअल में पता चल रहा है, उसके साथ आप जुड़ रहे हो। कोई यहाँ पर मुझे मैजिशियन लग रहा है, अब पहले यहाँ पर पेंटर, क्रिएटिविटी, आपके अंदर की जो क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी अब कुछ भी हो सकती है यहाँ पर। मैजिशियन भी कोई म्यूज़िक सुनता है बहुत ज़्यादा, म्यूज़िक सुनना पसंद है, म्यूज़िक बनाना पसंद है, आ, नेचर, नेचर से भी हमें म्यूज़िक मिलता है, आप समझ सकते हो। जब हवा चलती है ना तो ध्यान से सुनना, वहाँ से भी म्यूज़िक आता है। तो कुछ ऐसी थिंकिंग है आपकी कि नेचर से भी बहुत कुछ सुनने के लिए मिलता है। <clears throat> किसी के अंदर मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि आपको म्यूज़िक, अ, सुनना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो आपको सुनना चाहिए, ठीक है। म्यूज़िक से आपकी, अ, आपके अंदर की जो क्रिएटिविटी है ना, <coughs> उसके बारे में आपको पता चल सकता है।
आप म्यूज़िक को आप अपना प्रोफेशनल भी बना सकते हो। Pile number one, okay, one card, affirmation for healing and honest. Yes, ये अभी तक मैं आपको बता रही हूँ ना कि अभी तक आपकी जो hidden talent थे उनसे आप जुड़ ही नहीं पा रहे थे, क्योंकि आप लो एनर्जी में बहुत ज़्यादा इमोशनल, कहीं ना कहीं आपको हीलिंग की ज़रूरत थी। अगर अभी भी उस एनर्जी में हो तो आप म्यूज़िक सुनो, म्यूज़िक से आपको बहुत ज़्यादा हीलिंग मिलेगी। बहने दो कुदरत के साथ, एंजल्स के साथ अपने आप को, और जब बहोगे ना आप तो आप देखोगे कि आप दूसरी दुनिया में हो। यहाँ पर 2023 आपके लिए बहुत एक हीलिंग रहेगी आपके लिए। 2022 में जो भी आपके टावर मोमेंट आया है, जो भी बिक रहा है आपकी लाइफ में, बहुत ज़्यादा आपने अपने आप को प्रूफ कर रहा है, कंपटीशन फेस करा है, उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा थक भी चुके हो। तो यहाँ पर बोला ये जा रहा है कि वो हीलिंग भी है और हीलिंग आपको म्यूज़िक के थ्रू ज़्यादा मिलेगी, ठीक है। आपको सपोर्ट सिस्टम भी मिलेगा 2023 में। यहाँ पर एनर्जी टेक्स लेती हूँ। Man holding a queen. ये दो हज़ार तेईस इसी चीज़ को आप मिस कर रहे थे। यही आपकी जिसे कहते हैं ना सक्सेस, ग्रोथ, अपॉर्चुनिटीज, अबंडेंस, यही चीज़ आपसे दूर थी और 2023 में उसी को आप मैनिफेस्ट कर रहे हो। 2023 आपके लिए एक फाइनेंशियली ग्रोथ, एक बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आएंगी, जिसमें आपको अगर आप अभी भी कुछ करना स्टार्ट सीखो, करो, अपने अपने पैशन से जुड़ो, अपनी क्रिएटिविटी से जुड़ो, आपका दिल का है, आपका मन का है, आपकी इंट्यूशन बता रही है, उसे फॉलो करो। और 2023 आपके अंदर एक ये जज्बा है कि आप कुछ भी कर सकते हो, किसी को भी हासिल कर सकते हो।
ठीक है, और ये मिल भी रही हैं आपको। 2023 आपके लिए आपके hidden talent, talent यही है कि आप, आपके अंदर पूरा आत्मविश्वास आ चुका है, कोई डर नहीं है, कोई भय नहीं है, कोई दुविधा नहीं है। ठीक है, तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please like comment subscribe. Thank you, thank you so much and जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर Mahadev. Hi pile number two, तो जिसने भी ये मैजिशियन एंड द मिरर का कार्ड चूज़ किया है उसकी रीडिंग मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ। और pile number two please video को लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जिसे भी personal reading चाहिए मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। और 2023 आपके कौन से hidden talent आपको पता चलने वाले हैं, तो सबसे बड़ा आपका hidden talent के आपको शायद पता हो या ना हो, आप बहुत ओल्ड सोल हो। ठीक है, बहुत तो कहते हैं ना कि बहुत जिसके अंदर बहुत ज्ञान होता है, बहुत नॉलेज होती है, बहुत तजुर्बा होता है, अम, हर काम को हैंडल करना, बैलेंस करना, सिचुएशन को कैसे बैलेंस किया जाता है, परिस्थितियों का कैसे सामना किया जाता है, क्योंकि आप ब्लेस्ड हो। पाइल नंबर टू, आप एक मैजिशियन हो। ठीक है, आपके अंदर कुदरत ने इतनी, अ, इतना नॉलेज, इतना ज्ञान दे रखा है कि किसी भी परिस्थिति तो को आप भली भांति भाप जाते हो या समझते हो। ओके, जैसे सिचुएशन को कैसे पलटना है, आपके अंदर इतना ज्ञान है, इतनी बुद्धि है कि सिचुएशन जैसे कोई हारी हुई बाजी को कैसे जीतना है, हारी हुई बाजी को जीतने वाले को ही जादूगर कहते हैं। ये किसी पिक्चर का एक डायलॉग है, ये आपके ऊपर फिट होता है पाइल नंबर टू। ओके, तो ये आपके अंदर एक hidden talent है जो आपको पता नहीं था, लेकिन यहाँ पर 2023 में अब आप अपने इस, इस टैलेंट से जुड़ने वाले हो। आपके सामने कुछ भी स्थिति आ जाए, कैसी भी परिस्थिति आ जाए, वो कहते हैं ना हंसते हंसते टाल देना, हंसते हंसते निकाल देना, अपनी नॉलेज से, क्योंकि आपने बहुत एक्सपीरियंस कर लिया, बहुत ज्ञान है आपके अंदर वही पाइल नंबर टू। ओके, बाकी देखते हैं अब कार्ड से क्या आता है। बोलने को मैं बहुत कुछ बोल सकती हूँ, मैसेज बहुत मिल रहे थे, लेकिन रीडिंग फिर बहुत लंबी हो जाएगी। ओके, तो आप शायद अपने आप को मिरर में बहुत ज़्यादा देखते हो, अपने आप को निहारते हो, देखने की कोशिश करते हो कि मेरे अंदर आ, कुछ मैं खूबसूरत हूँ कि नहीं हूँ, मेरे अंदर कुछ ऐसे गिफ्ट्स हैं कि नहीं हैं। तो डियर इस तरह का अपने ऊपर शक करना बंद कर दो। आप बहुत ब्लेस्ड हो, बहुत भगवान ने आपको, आपके अंदर बहुत ऐसी ऐसी ऊर्जाएँ हैं आपके अंदर कि कुछ भी आप क्रिएट कर सकते हो। एक मैजिशियन क्या होता है, मैं लूँगी इस कार्ड को। Ace of cups, pile number two. बहुत ही मतलब वो कहते हैं ना, उमदे खिलाड़ी हो आप, बहुत उमदे खिलाड़ी हो आप। आपकी सॉरी, मुझे जो मैसेज मिल रहे हैं यहाँ पे इंट्यूटिवली, मैं आपको वही दूंगी। मैं मैं कोई बटरिंग नहीं कर रही हूँ। बहुत उमदे खिलाड़ी हो। कहते हैं ना कि जिसे भगवान का आशीर्वाद प्राप्त हो जाता है, जिसे ईश्वर का प्रसाद जो चख लेता है, जो ईश्वर की परम पिता परमात्मा की असीम कृपा जिस पर हो जाती है, उसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता है। ठीक है, पाइल नंबर टू, आपके ऊपर ईश्वर की इतनी असीम कृपा है, इतनी ब्लेसिंग्स है आपके ऊपर कि शायद आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हो। ठीक है, वो अनकंडीशनल आपको प्रेम करते हैं, अनकंडीशनल आपको वो ऐसे ऐसे आपके अंदर hidden talent हो सकते हैं जो शायद आप सोच भी नहीं सकते हो, आपको शायद पता नहीं। लेकिन 2023 मैं यहाँ पर ये कहूँ कि आपको है ना चारों तरफ से प्रेम मिलने वाला है, चारों तरफ से आपके ऊपर प्रेम की बारिश हो सकती है। एक कुदरत जब हमसे खुश होता है, हैप्पी होता है, तो वो क्या करता है हमारे ऊपर? सबसे पहले तो वो आपकी सोल को खुश करना चाहता है कुदरत। तो यहाँ पर आपकी 2023 में ये एक कहते हैं ना कि कुदरत आपको खुश कर रहा है, यहाँ पर आपको आपको प्यार से जोड़ा जा रहा है। आपके अंदर जो अनकंडीशनल प्रेम है ना, वो ईश्वर से कनेक्ट हो रहा है आपका। आपके अंदर बहुत प्योरिटी है, बहुत सच्चाई है, बहुत प्रेम से भरे हुए हो आप, बहुत ज़्यादा प्योर सोल हो। और ये कुदरत की तरफ से एक अनकंडीशनल प्रेम है आपके लिए, जो आपकी दो हज़ार तेईस में उसको आप खुद यहाँ पर महसूस करोगे। ये सॉरी, ये टैलेंट नहीं आ रहा है यहाँ पर, ये आपके अंदर का प्रेम आ रहा है यहाँ पर निकल कर।
कि आपके अंदर कितना प्रेम छुपा हुआ है और उस प्रेम के ज़रिए उस उस जब कहते हैं ना कुदरत हम पे हर चीज़ की बारिश करने लगता है, तो वो जब हम उस चीज़ से जुड़ने लगते हैं, उसको फील करने लगते हैं, उसको समझने लगते हैं, तो वही हमारा hidden talent होता है। आप अपने प्रेम से, करुणा से आप पता नहीं आप किस किस को खुश कर कर रहे हो 2023। आप दूसरों को खुश करने में लगे हो, ईश्वर आपको खुश करने में लगा हुआ है। एक हीलिंग है आपके पास, हीलिंग एनर्जी है पाइल नंबर टू। बहुत बड़े हीलर हो आप, बहुत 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 बड़े हीलर हो आप। आपको पता जा अंदाज़ा भी नहीं है आपकी एनर्जी का कि आप कितने बड़े हीलर बनोगे आप आगे जाकर, क्योंकि कुदरती आपके अंदर हीलिंग एनर्जी, कुदरती है वो, और आप बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड हो। ये आपके hidden talent है जो 2023 में आपको देखने के लिए मिलेगा। हाँ, nine of cups, my God, आपके अंदर 2023 आपकी सभी इच्छाओं की पूर्ति हो रही है। यहाँ पर आपकी विश फुलफिलमेंट हो रही है। आपकी जो भी विश थी, जो भी आप चाहते थे अपनी लाइफ में, स्पेशली मैं यहाँ पर आपके <coughs> आपकी हार्ट चक्रा, जिसे कहते हैं ना कि आपका दिल कहाँ से खुश हो रहा है, तो ईश्वर वही चीज़ आपको दे रहा है। इस चीज़ से आप खुश हो रहे हो, इस ये काम पूर्ण होने पर आप खुश हो रहे हो, तो आपको वो खुशी भी मिल रही है और उनके साथ आप इंजॉय कर रहे हो, सेलिब्रेट कर रहे हो। 2023 आपके लिए आ, मतलब वो कहते हैं ना, किसी मुझे नहीं लग रहा है कि जो जो 2023 आपके लिए है वो इससे पहले का कोई ईयर आपके लिए रहा होगा, क्योंकि आप <laughs> थोड़े से आप शायद आ, अपने ऊपर नाज भी कर सकते हो, घमंड कर सकते हो थोड़ा सा, क्योंकि आप है ना, आपको हर तरह से आपको खुश यहाँ पर किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर नाइन के नाइन कप्स कुदरत आपके भर रहा है, क्योंकि आप है ना जिंदा दिली इंसान हो। मैं ये नहीं कहती हूँ अभी इस प्रेजेंट आप किस एनर्जी में हो, लेकिन अंदर से आपकी आत्मा है ना, वो बहुत खुश खुश रहना चाहती है, वो इतनी खुश और मगन रहना चाहती है वो आप पाइल नंबर टू, आप है ना बहुत ज़्यादा इमोशनल भी हो, बहुत प्योर हो तो इमोशनल भी हो, बहुत जल्दी आपको रोना आता होगा, बहुत जल्दी इमोशनल भी होते होगे आप, और उतनी जल्दी खुश भी होते हो। और जैसे कहते हैं ना परमात्मा का जो बच्चा होता है ना वो कैसे रहता है, तो वो उस टाइप की एनर्जीज आपकी रहने वाली है यहाँ पर। तो आपके अंदर का क्या hidden talent है? <laughs> टैलेंट आपका यही है कि आप है ना कुछ भी कर सकते हो डियर, कुछ भी, क्योंकि आप है ना, मैं आप जिंदा दिली इंसान हो। हर किसी में प्रेम देखना, खुश रहना, मगन रहना, अपनी खुशियों को, अपनी खुशियों में सबको शामिल करना, सेलिब्रेट करना अपनी खुशियों के साथ। आपके पास बहुत सारी, ओ गॉड, द सन, ये मतलब आप सोच सकते हो क्या कार्ड्स निकल रहे हैं पाइल नंबर टू। ये तो एक पूरी नो की नो विश कंप्लीट हो रही है आपकी, सभी विश। और द सन का कार्ड ऊपर से, मतलब सोने पे सुहागा। आपके अंदर जो हिले, hidden talent है ना आपकी, है ना, आप एक रफ्तार पकड़ रहे हो, आप अपनी, आप अपनी जर्नी की एक रफ्तार पकड़ रहे हो। अब ये रफ्तार पता है आपको भी नहीं पता कि आपको कितना आगे तक लेके जाएगी। आप बस अपने घोड़ा दौड़ा रहे हो, आप अपनी, आप अपनी धुन में लगे हुए हो, धुन में लगे हुए हो, आपको भी नहीं पता कि आप कितना आगे निकल चुके हो या कितना आगे जाने वाले हो आप। आप पता है आप एक ग्रोथ के रास्ते पर हो, एक सक्सेस के रास्ते पर हो। आपके अंदर इतनी, अम, अम, एक इतनी पॉजिटिविटी है आपके अंदर, एक अबंडेंस को खुद आप खींच रहे हो, क्योंकि आप मैजिशियन हो, बहुत तगड़े मैनिफेस्टर हो आप। तो ये जो, अ, मैनिफेस्ट करने का आपके अंदर एक hidden talent है ना आपका, जो भी आप मैनिफेस्ट करोगे वो बहुत जल्दी आपका मैनिफेस्टेशन कबूल होएगा, ठीक है। कुदरत वो देगा आपको, क्योंकि आपके अंदर इतनी पॉजिटिविटी रहेगी। सन नंबर वन, आपको बोला ये जा रहा है कि थोड़ा सा आपको और सूर्य की रेमेडीज़ आपको करने की ज़रूरत है यहाँ पर, थोड़ा सा धूप में बैठने की ज़रूरत है। आप शायद धूप में नहीं बैठ रहे हो, थोड़ी सी भी धूप आपको लेने की ज़रूरत है। बहुत खुशी-खुशी आप आगे की तरफ बढ़ रहे हो, ग्रोथ की तरफ आप जा रहे हो। Hidden talent आपका यही है कि आप अपनी, अम, आपके अंदर जो एक जोश जोश के साथ अपने आप को कनेक्ट कर रहे हो, एक प्योरिटी के साथ आप अपने आप को कनेक्ट कर रहे हो, क्योंकि यही आपको यही आपको अपनी आपके अंदर जो सच्चाई है उससे जोड़ रही है आपको, और वो आपको बरकरार रखने के लिए भी बोला जा रहा है। 2023 के आपके अंदर कौन सा hidden talent है? Hidden talent आपका यही निकल के आ कि बहुत तगड़ी मैनिफेस्टर हो आप, ब्लेस्ड हो आप, बहुत पॉजिटिव हो आप, सक्सेस ग्रोथ को आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, खींच रहे हो आप अपनी तरफ यहाँ पर। <coughs> ओ the star, क्योंकि ये पता है 2023 में आपकी एनर्जी इतनी बैलेंस होने वाली है, इतनी आप हर काम को आप इतनी खूबसूरती से करने वाले हो, इतनी पॉजिटिविटी के साथ आप करने वाले हो। आप काम तो करोगे, देखो यहाँ पर दो चीज़ें निकल के आ रही हैं कि आप काम तो करोगे लेकिन आपका ध्यान परमात्मा की तरफ रहेगा। तो आपका आपका ध्यान परमात्मा की तरफ है, ठीक है, समझ रहे हो आप मेरी बात को? तो वो आपकी जो एनर्जी में ईश्वर की ईश्वर की ऊर्जा आ रही है आपके काम में। अब जब के जैसे हम कहते हैं ना, आप काम तो कर रहे हो लेकिन आपका ध्यान नेगेटिविटी की तरफ है, नेगेटिव सोच रहे हो। लेकिन पाइल नंबर टू, आप आप है ना काम तो कर रहे हो लेकिन आपका ध्यान परमात्मा की तरफ है, और आपका ध्यान परमात्मा की तरफ है तो आपकी एनर्जी पॉजिटिव हो गई, तो आपकी एनर्जी आपके काम में जा रही है। आपके अंदर इतनी इतनी खूबसूरती से आप अपने काम को करने वाले हो। आपके यहाँ पर मुझे आ, आ, सातों चक्र मुझे यहाँ पर बहुत बैलेंस नज़र आ रहे हैं, बहुत बैलेंसिंग एनर्जी है आपकी, आपकी हीलिंग हो रही है। 2023-22 में आपका आ, शायद हार्ट ब्रेक भी हुआ होगा बहुत, जिसे कहते हैं ना कि यहाँ पर ये एक, जब हम प्योर होते हैं, सच्चे होते हैं, तो वहाँ पर हमें बहुत कुछ आ, फेस भी करना पड़ता है। ओके, तो यहाँ पर आ, ये 2023 आपके लिए हीलिंग का भी है।
2023 आपको, आप एक स्टार की तरह यहाँ शाइन करने वाले हो। आपके सातों स्टार यहाँ पर चमक रहे, शाइन कर रहे हो आप। बहुत पॉजिटिविटी है आपके अंदर। ये आपका hidden talent है डियर, पाइल नंबर टू। हो the hermit, या देखो यहाँ पर जब वो कहते हैं ना कि हम <coughs> लाइफ हमें आ, जब जब हम लाइफ से कुछ सीखते हैं, ज़िंदगी से कुछ सीखते हैं, ठीक है, तब तब हमें बहुत ऐसी सिचुएशन फेस करनी पड़ती है जो हमारे लिए बिल्कुल आसान नहीं होती। वो पाथ, वो रास्ता हमारे लिए बहुत कठिन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पाइल नंबर टू 2023 तो आपके लिए एक अलग ही उसमें है, लेकिन 2022 में आपने बहुत एक्सपीरियंस करा है, बहुत तजुर्बा लिया है। एक दो हज़ार बाईस आपको कुछ सिखा कर गया है, बहुत कुछ सिखा कर गया है आपको। एक आपने एक बहुत अनुभव लिया है, बहुत एक्सपीरियंस करा है। शायद आपने अपने अपने आप से आप कनेक्ट हुए हो, अपनी सोल से कनेक्ट हुए हो। आपने अपने अंदर के hidden talent को जानने का, समझने का एक मौका दिया है, एक समय आपने दिया है, ठीक है। और जब कुदरत भी यही कहता है, थोड़ा समय अपने लिए निकालो, थोड़ा सा अपने लिए जानो, अपने बारे में समझो कि आप हो कौन। तो वही आपने एक बहुत कुछ अपने बारे में समझा, जाना, अपनी सोल से जुड़े, अपने अंतर मन से जुड़े आप, और फिर आपने आपके अंदर जो hidden talent है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा प्योर सोल हो। जब वो कहते हैं ना हम अपने हम अपने ऊपर अपनी अंतरात्मा से नहीं जुड़ेंगे, अपने आप को जानेंगे नहीं, नहीं समझेंगे नहीं, तब तक ही हम एक अंधेरे में रहते हैं, ठीक है। तो एक अंधेरेपन को आपने खुद ने दूर करा है। आपने अपने अपने आप को लाइट और प्रकाश में लाने के लिए एक टाइम आपने बहुत अकेलेपन पे भी निकाला है, इतना अकेलापन आपने फेस करा है कि शायद ही कोई आपके बराबर उस पेन और दुख को ले सकता होगा। लेकिन जितना दुख पेन आपने लिया 2022 में, उतनी ही ज़्यादा आप 2023 आपके लिए उतना ही आप प्रकाश में रहोगे। जितना आपने अपने आप को 2022 में सबसे अलग कर रखा था ना, अलग कर रखा था, भीड़ से अलग थे, शांति में थे, अपने आप को समय दे रहे थे, 2023 उतना ही आप लाइमलाइट में आने वाले हो, एक स्टेज की तरफ जा रहे हो, एक कहते हैं ना, एक रोशनी, एक प्रकाश की रोशनी आपके ऊपर यहाँ पर पड़ने वाली है। आप लाइट में आ रहे हो, सबकी नज़रें आपके ऊपर होने वाली है यहाँ पर, ठीक है। तो 2023 में आपके जो आ, आपके चक्रास बैलेंस हुए हैं, आपके चक्रास हुए, आपके अंदर hidden talent, talent आपका, आपकी नॉलेज, आपका तजुर्बा, आपका ज्ञान, क्योंकि ये आपको ऐसे नहीं मिला, ये आपने फेस करा है। समय ने आपको बहुत कुछ सिखाया, समय ने आपको बताया, और जो इंसान समय से, अपने हालात से, अपनी स्थिति, अपने समय से सीखता है और कहीं से वो सीख ही नहीं सकता, कोई उसको सिखा नहीं सकता। जो समय देता है ना, जो स्थितियाँ देती है, वही ज्ञान होता है। हाँ, दो हज़ार तेईस आप 2022 में मतलब आप बहुत शायद अपने आप को कम आंकते थे, क्योंकि कहीं ना कहीं आप शायद अपनी नॉलेज, अपने विजडम से नहीं जुड़े थे। <laughs> क्लीन टू द पास्ट. लेकिन जब हम समय, हम अपने ऊपर जानते हैं, समय लगाते हैं, अपनी अंतरात्मा से अपने रास्ते खुद बनाते हैं, अंतरात्मा की सुनना, तभी हम अपनी अपनी कमजोरियों को दूर कर पाते हैं। हम किस चीज़ का बर्डन ले रहे हैं अपने ऊपर, कितना अननेसेसरी हमने बर्डन अपने ऊपर ले रखा है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें, कौन से ऐसे विचार है, कौन सी ऐसी नेगेटिविटी है जो हमें दबा कर रख रही है। तो कहीं ना कहीं आपने उन सब चीज़ों को रिलीज़ करा है, क्योंकि 2023 आपके लिए एक, आपको अभी तक 2022 में आप इतना बोझ दले दबे हुए थे, जिसकी वजह से आप अम, कहते हैं ना कि आगे नहीं बढ़ना, वो ऊर्जा में नहीं था। कहते ना, जब हम किसी का बर्डन ले लेते हैं अपने ऊपर, अननेसेसरी अपने ऊपर थोपते रहते, तो हम कैसे उठेंगे उस एनर्जी से, कैसे उठाएंगे? कोई पॉजिटिव थॉट्स आ ही नहीं सकते हमारे अंदर, ठीक है। तो ये 2022 आपके लिए बहुत अपने क्लीन करा है, अपने आप को क्लीन करा है, अपने आप को हल्का किया है, अपने आप को पॉजिटिव किया है, तभी आप मैजिशियन की एनर्जी में आ पाए हो। स्ट्रेस अननेसेसरी आपकी जो भी कंफ्यूजन, दुविधा, क्योंकि आपके <coughs> 2023 में, मतलब 22 में, सॉरी 22 आपके लिए बहुत स्ट्रेस वाला, बहुत कुछ फेस करना, लेकिन फिर भी आप आगे की तरफ बढ़ रहे थे। ओके, मैं यहाँ पर एनर्जी डेक से लेती हूँ। विक्ट्री। <laughs> 2023 में आपके लिए एक स्टार की तरह तो ऑब्वियसली आप चमकने वाले हो, बहुत तगड़े मैनिफेस्टर हो। सफलता, सक्सेस, विक्ट्री आपको मिलेगी। आपके अंदर, आपके अंदर जो भी स्पिरिचुअल गिफ्ट्स है ना, आपने बहुत समय आपने अपने ऊपर लगाया है, अपने आप को बैलेंस करा है, अपने आप को लाइट और प्रकाश की तरफ लाए और then फिर आपको सक्सेस भी मिल रही है यहाँ पर। अब आप एक सुकून की ज़िंदगी आपको ज़्यादा पसंद आ रही है। एंजल ऑफ बैलेंस, क्योंकि यहाँ पर देखो ईश्वर, मैं जो अभी पूरी रीडिंग में आपको यही बोलते आ रही हूँ कि परमात्मा, ओके, परमात्मा जिससे प्रेम करता है, एंजल्स जिससे प्रेम करते हैं, उसका कोई बाल बाका नहीं कर सकता है। बल्कि आपके अंदर के जो ब्लॉकेज हैं, आपके अंदर की जो भी नेगेटिविटी है, उनको वो रिमूव करके, उनको वो आपके रास्ते से हटा के आपको वो आगे की तरफ लेके जाते हैं, आपको वो बैलेंस करते हैं। अब वो चाह कैसे भी करें, दुख से, पेन से, या आपको समझा कर, या आपको बता कर, या आपको आपकी सच्चाई से जोड़ कर, चाहे वो कैसे भी रहे, लेकिन करते ज़रूर हैं। ओके, मैं यहाँ पर हम्म, गिव लव। मैं बोल रही हूँ ना आपको कि 2023 आप मतलब, अम, <coughs> एक, आ, इतने खुश रहोगे आप, इतने मग्न आप रहने वाले हो कि आपको, आ, एक, आप पहले शायद आप अपने ऊपर शायद विश्वास नहीं था, आप, आ, प्रेम को या अबंडेंस को या ग्रोथ को आप, आ, कबूल नहीं करते थे। कहते ना गिव एंड टेक बराबर नहीं हो पाता होगा, ठीक है। तो ये आपकी लाइफ में आ रहा है। अब आपकी लाइफ में प्रेम आ रहा है, हीलिंग आ रही है, ग्रोथ आ रही है, एंड प्लस कोई पर्सन भी 2023 में कोई पर्सन भी आपकी लाइफ में आ रहा है यहाँ पर, जिसको लेकर, अ, आप बहुत ज़्यादा खुश रहोगे, बहुत ज़्यादा हैप्पी भी रहोगे। ओके, हाँ, स्ट्रेंथ एंड रिलेशंस, यस, 2023 आपका hidden talent आपको ये बताएगा आपके अंदर कितनी स्ट्रेंथ है, कितने पावरफुल हो, कितने बड़े म्यूजिशियन हो, कितने गुणी हो आप, कितने बुद्धि है आपके अंदर। आपके अंदर इतनी स्ट्रेंथ है, इतनी पावर है कि आप कुछ भी कर सकते हो। वो कहते हैं ना, हवा का रुख मोड़ देना, डटे रहना, खड़े रहना चट्टान की तरह। और जब हम कहते हैं ना कि जब हम अपनी बहादुरी का, हमारी, अम, हमारे अंदर कितनी स्ट्रेंथ है उसका सबूत हम दे पाते हैं, तो डेफिनेटली हमें हमारे hidden talent का पता चलता है। तो आपको आपकी hidden talent का पता चल रहा है आपको कि एक्चुअल में आप कौन हो। आप ऐसे सोल हो जो कभी किसी से डरते नहीं हो, ना ही हिम्मत हारते हो, ना ही सिचुएशन से भागते हो, बल्कि डट कर उसका मुकाबला करते हो, उसको फेस करते हो, और वहीं से आप स्ट्रोंग भी होते हो। वहीं से आपको आपकी काबिलियत का, आपके हुनर का, आपकी प्रतिभाओं का आपको पता चलता है। ओके, पाइल नंबर 2, बहुत ही पॉजिटिव रीडिंग, बहुत ही उम्दी रीडिंग। तो God bless you and thank you, thank you so much. इस ऊर्जा को मैंने लिया। I hope आपसे रीडिंग रेजोनेट हुई हो। अगर होती है तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and जय श्री कृष्णा, राधे राधे।